हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम सामाजिक विज्ञान के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ पे हल करेंगे, जो आपका 9 अप्रैल 2022 को पेपर होने वाला है, उसमें यह सब क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पहले बता दें कि यहाँ पे हम पहले बहुविकल्पीय प्रश्न को हल करेंगे और इसके साथ में हम अति लघु उत्तरीय प्रश्न को भी हल करेंगे। तो फ्रेंड्स आपके सामने ये पहला प्रश्न है। पहला प्रश्न है फ्रेंड्स कि राष्ट्रवाद का प्रारंभ किस देश से हुआ? तो फ्रेंड्स ये आपके सामने चार ऑप्शन है और देखिए पहला ऑप्शन है फ्रांस, सेकंड ऑप्शन है इटली, थर्ड ऑप्शन है जर्मनी और फोर्थ ऑप्शन है ऑप्शन है इंग्लैंड। तो फ्रेंड्स इसमें से आपका जो राइट आंसर होगा फ्रांस होगा। तो फ्रेंड्स राष्ट्रवाद का जो प्रारंभ हुआ था फ्रांस देश से हुआ था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ए। चलिए सेकेंड नंबर है कि कौन से अजैविक संसाधन है? तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन है चट्टानें, पशु, पौधे, मछलियाँ। तो फ्रेंड्स इसमें अजैविक अर्थ आपको यदि पता होगा तो आप इसमें से आप आंसर निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स अजैविक का मतलब होता है निर्जीव। तो फ्रेंड्स इसमें से देखिए आप निर्जीव कौन सी वस्तु है? तो फ्रेंड्स यहाँ से आप देख रहे हैं कि पहला ऑप्शन जो है चट्टान, चट्टान आपका निर्जीव है, तो ये एक अजैविक संसाधन है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सेकेंड। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स निम्नलिखित में से किस प्रांत में सीढ़ीदार खेती की जाती है? फ्रेंड्स यहाँ पे आप याद रखिएगा कि जो सीढ़ीदार लिखा होता है उसे हम सोपानी भी कहते हैं। तो कहीं कहीं सीढ़ीदार ना दे के आपको सोपानी देगा, ठीक है, ऑप्शन में। तो फ्रेंड्स इसका आंसर कौन सा होगा? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका चार नंबर का ऑप्शन सही होगा उत्तराखंड। तो फ्रेंड्स उत्तराखंड में आपका सीढ़ीदार नुमा खेती की जाती है। आपका अगला प्रश्न चौथे नंबर का प्रश्न है फ्रेंड्स, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये आपके प्रीवियस ईयर के पेपर में आ चुके हैं सभी क्वेश्चन। आपका अगला प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी है। तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन है आपके सामने जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, लेटराइट मिट्टी या पर्वतीय मिट्टी। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए जलोढ़ मिट्टी। तो भारत में सर्वाधिक जो उपजाऊ मिट्टी है वह जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। फ्रेंड्स इसके साथ आप याद रखिएगा जो जलोढ़ मिट्टी होता है ये उत्तरी के विशाल मैदान में पाए जाते हैं, ठीक है। इसके आगे चलते हैं अगले प्रश्न को हल करते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट कितना क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका 2020।
20, 2017, 2014, 2013 और 2012 और 2010 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। इतना इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, आपका अगला है कि लाल मिट लाल पीली मिट्टी पाई जाती है। इसका ऑप्शन है दक्कन के पठार में पाया जाता है, मालवा के प्रदेश में, या ब्रह्मपुत्र घाटी में, या थार के रेगिस्तान में। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट राइट आंसर होगा मालवा प्रदेश में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सेकेंड। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, देखिए ये प्रश्न लिया गया अति लघु उत्तरीय प्रश्न। फ्रेंड्स इसमें जितने भी प्रश्न लिए गए हैं आपकी प्रीवियस ईयर का जो बोर्ड का एग्जाम हुआ है उसमें से ये सभी क्वेश्चन लिए गए हैं। जो आपके आने वाले जो 4 अप्रैल का एग्जाम उसमें ये सभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि जैव और अजैव संसाधन क्या होते हैं, कुछ उदाहरण दीजिए। तो फ्रेंड्स देखिए इसको लिखने का तरीका भी आपको बहुत अच्छे तरीके से इस प्रकार से एक आध दो लाइन छोड़ के इस तरह लिखिएगा, ठीक है। देखिए उसका जैव संसाधन, देखिए फ्रेंड्स जैव संसाधन बस याद रखिएगा, जैव से याद रखिएगा जीव, यानी कि जीवों से प्राप्त होने वाला संसाधन, ठीक है। इस तरह याद करने का तरीका आप समझ सकते हैं। जैव संसाधन का मतलब कि जीवों से प्राप्त होने वाला संसाधन को जैव संसाधन कहते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार इसको लिखना होगा, तो आप कैसे लिखेंगे यहाँ देख सकते हैं, लिखे हैं आपके लिए कि वे संसाधन जो जीव मंडल से प्राप्त होते हैं जैव संसाधन कहलाते हैं, ठीक है। तो सिर्फ आपको याद रखने का तरीका बता रहे हैं, जैव मतलब याद रखिएगा जीव, जीवों से प्राप्त होने वाला संसाधन जैव संसाधन कहता कहलाता है। फ्रेंड्स इस पे उदाहरण देख लेते हैं। देखिए जैसे मनुष्य हुआ, मनुष्य इसका एग्जाम्पल है वनस्पति, यानी कि जिसमें जीव पाया जाता है, जैसे मनुष्य हुआ, वनस्पति हुआ और इसमें जीव, ये सभी क्या होते हैं जैव संसाधन के अंतर्गत आते हैं। चलिए देख लेते हैं अजैव संसाधन, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स अजैव से याद रखिएगा कि जैसे जैव से याद रखिए हैं क्या है जीव, इसी तरह अजैव से याद रखिएगा निर्जीव। क्या याद रखेंगे निर्जीव, यानी कि निर्जीवों से प्राप्त होने वाला संसाधन क्या कहलाता है अजैव संसाधन। ये याद करने का बस एक तरीका है, ठीक है फ्रेंड्स। अजैव संसाधन क्या है कि निर्जीवों से प्राप्त होने वाला। तो देखिए यहाँ पे देखते हैं इसका परिभाषा क्या होगा कि वे संसाधन जो निर्जीव वस्तुओं से बनते हैं अजैव संसाधन कहलाते हैं। देखिए एग्जाम्पल के तौर पे लिखे हैं यहाँ पे फ्रेंड्स, देखिए जैसे मृदा हो गया, इसमें देखिए जीव नहीं पाया जाता है, धातुएं हुआ और चट्टाने हुआ। तो फ्रेंड्स ये जो होते हैं अजैव संसाधन कहलाते हैं। तो बस इसको याद रखेंगे, अजैव से निर्जीव, यानी कि निर्जीव से प्राप्त होने वाले संसाधन जो होते हैं अजैव संसाधन कहलाते हैं। और जैव का याद करेंगे कि जीवों से प्राप्त होने वाला संसाधन जैव संसाधन कहलाते हैं। ये फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में आपके पूछता रहता है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि जलोढ़ मिट्टी की दो विशेषताएं बताइए। देखिए फ्रेंड्स ये 2016, 2008 और 2005 में ये प्रश्न पूछा गया है।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या करेंगे, पहले जलोढ़ मिट्टी के बारे में कुछ लिखेंगे। देखिए जलोढ़ मिट्टी होता क्या है कि जलोढ़ मिट्टी जो होता है उत्तर के विशाल मैदान, जो उत्तर के विशाल मैदान हो गए जैसे पंजाब, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और बिहार, ऐसे जो राज्य होते हैं वहाँ पे जलोढ़ मिट्टी अधिक मात्रा में पाई जाती है और जलोढ़ मिट्टी बहुत ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी भी है। तो फ्रेंड्स यहाँ से इसकी परिभाषा को समझते हैं। देखिए जलोढ़ का समझ में आ गया कि बहुत उपजाऊ मिट्टी होता है, जलोढ़ मिट्टी जो होता है बहुत उपजाऊ होता है, ये उत्तर के विशाल मैदान में पाया जाता है। तो चलिए इसको देख लेते हैं होता क्या है। देखिए जलोढ़ मिट्टी उत्तर के विशाल मैदान जैसे आपका पंजाब हुआ, हरियाणा हुआ, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल और बिहार जैसे राज्यों में ये बहुत मात्रा में पाई जाती है। ठीक है, तो जलोढ़ मिट्टी की विशेषता को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जलोढ़ मिट्टी जो है इसको लिखेंगे कैसे, इसको लिखेंगे जलोढ़ मिट्टी की विशेषता। देखिए फ्रेंड्स, जलोढ़ मिट्टी आपको पता है कि बहुत इस बहुत उपजाऊ मिट्टी है। ठीक है, बहुत उपजाऊ मिट्टी होने के कारण तो इसमें उर्वरा शक्ति जो होती है बहुत अधिक पाई जाती है। जलोढ़ मिट्टी जो उपजाऊ है तो उर्वरा शक्ति अधिक पाई जाएगी। इसमें जैसे धान की खेती, गेहूं की खेती, चना, गन्ना और मटर जैसे अत्यधिक फसलों की इसमें उपजाया जाता है। आपको पता होगा जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, इसमें क्या पाया जाता है, गेहूँ, गेहूँ की खेती होती है ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में, धान की खेती होती है, इसके अलावा चना होता है, गन्ना, ये सब क्या होता है बहुत अधिक मात्रा में उत्तर प्रदेश में होता है। तो इससे भी आप याद रख सकते हैं कि जो उत्तर प्रदेश होता है उसमें जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। ठीक है, तो जलोढ़ मिट्टी में की विशेषता क्या है, देखिए यहाँ पे दो विशेषता लिखे हैं या दो विशेषता को देख लेते हैं। जलोढ़ मिट्टी में उच्च उर्वरा शक्ति होती है। ठीक है, इससे याद रखेंगे कि जलोढ़ मिट्टी जो होती है उच्च उर्वरा शक्ति होती है। फिर इसके साथ आप याद रखेंगे जलोढ़ मिट्टी का कि इसमें धान, गेहूं, जौ, चना, गन्ना, मटर की पैदावार के लिए अनुकूल होती है, बहुत अधिक मात्रा में उपजाऊ जाती है। ठीक है, ये तो हो गया जलोढ़ मिट्टी की दो विशेषताएं। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। ये आपके सामने अगला प्रश्न है। देखिए खादर एवं बांगर में अंतर स्पष्ट कीजिए। देखिए खादर और बांगर ये आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है और देखिए पूछा भी गया है। 2016 में पूछा गया था, 2012 में पूछा गया था, 2011 और 2007 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। ये आपके 2022 के एग्जाम में आने की इसकी बहुत ज़्यादा संभावना है, तो इसको याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पहले लिखेंगे कैसे, एक दो लाइन छोड़ के लिखेंगे उत्तर और लिखेंगे खादर। खादर का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स कि जैसे बाढ़ और आता है तो बाढ़ और बाढ़ आने के बाद उसके बाढ़ आने के साथ उसके साथ कुछ मिट्टी आ जाती है और उस पर एक परत जम जाती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, खादर। ठीक है, और बांगर का मतलब होता है कि जहाँ पे बाढ़ और नहीं आता उसमें पुरानी ही मिट्टी रहता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, बांगर कहते हैं। खादर से बस याद रखिएगा नवीन मिट्टी, यानी कि नवीन नया मिट्टी याद रखिएगा ना, यानी कि जैसे बाढ़ बाढ़ आता है तो देखते होंगे कि बाढ़ का पानी वापस चला जाता है, तो वहाँ पे क्या हो जाता है कि नए नए मिट्टी की परत जम जाती है, तो उसे हम खादर कहते हैं। बांगर से बस याद रखिएगा जहाँ पे बाढ़ नहीं आया है वहाँ पे नया मिट्टी नहीं पाया गया, यानी कि इससे याद रखिएगा पुरानी से, पुरानी शब्द से याद रखिए। ये याद करने के कुछ छोटे छोटे पॉइंट बता रहे हैं फ्रेंड्स, जैसे आप याद रखते हैं। खादर मतलब याद रखिएगा नवीन मिट्टी, और बांगर मतलब याद रखिएगा पुरानी मिट्टी। तो चलिए इस पे देखते हैं खादर और बांगर होता क्या है। तो ये आपके सामने लिखे हैं खादर। देखिए वह भूमि जहां बाढ़ का पानी पहुंचने से नवीन जलोढ़ मृदा का जमाव पाया जाता है। देखिए नवीन आ गया ना, नया, यानी कि नया मिट्टी जहाँ पे पाया जाता है। तो यहाँ से याद रखेंगे कि वह भूमि जहाँ बाढ़ का पानी पहुंचने से नवीन जलोढ़ मृदा का जमाव पाया जाता है, तो उस मिट्टी को खादर कहते हैं। ठीक है, इसी पर बांगर को देख लेते हैं। बांगर क्या कहलाता है फ्रेंड्स, तो बांगर यहाँ पे है, जिन क्षेत्रों में बाढ़ का पानी नहीं पहुंचता है वहाँ पुरानी, देखिए इस शब्द को याद रखिएगा, पुरानी मृदा, यानी कि पुरानी मृदा या मिट्टी, यानी पुरानी मृदा बनी रहती है, उस मिट्टी को बांगर कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स खादर और बांगर आप समझ गए होंगे। खादर से याद रखिएगा पुरानी, अरे नई मिट्टी, और बांगर से याद रखिएगा पुरानी मिट्टी। तो फ्रेंड्स ये कुछ इंपॉर्टेंट आपके सामाजिक विज्ञान के प्रश्न थे। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार प्रश्न आप देखेंगे, और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।